जब 1952 में बाबा साब ने जब इंदू कोर्ट विल बना करके जब इस्तिफा दिया जब वो खेल हो गया तो बाबा साब का इस्तिफा इसी लिए था क्योंगी यूनिफर्म सिविल कोर्ट अंडर इंदू कोर्ट विल आना चाहिए था सब मैं तो कहता हूँ यूनिफर्म सिव नेचर से जुड़ा हुआ है बहुत सारी चीजे इसले जुड़ी हुए है नेचर से जुड़ी है लेकिन हिमाचार करके उस नेचर को डिश्ट्रोइ ना करें वहाँ पर तमाम लोग घर बनाएंगे छोटे-छोटे पहाण नस्टोएंगे नेचर नस्टोगा जंगल स्क्राइबे और सफने जायों फश्शा क्यों नहीं पहनावा औरावा एक पारियों से चले होई मेरी से कीसी है ऑप नद बवैल को खट्रा आ मुझे समझ नहीं आता मैं मुस्लिम भाईों से हमेशा से कहता हूं कि भाई आप इस रिलीजियस चक्कर में न पढ़के आप भारत के नागरी को भारत की सरकारों से बोलो आप इस चक्कर मत पड़ो परलिमेंट चल रही है मेमोरेंडम दो कि भाया 20% हमारी आबादी है भारत की फौज में 20% हमें सेनिक चाहिए हमारे हमें इस देश के जो जितने अर्थ सेनिक बल हैं 20% हमारी भागेदारी सुनिश्चित करो आप आर्थिक विशमता पर बात क्यों नहीं करते। किसको ऐसी साहब करें बढ़ दिया जो युनिफॉर्म सी प्रिकोट पहन लेगा देखिए वह एक वेरिश्टर है अगर ऐसी बात कर रहे हैं मुझे बड़ी तकलीफ है मैं ओवी सी साहब का एक परसंद सकूं क्योंकि कानून की सविधान की बात करते हैं अगर वह आप अपनी आजाधी की बात कर रहे हैं जब आपकी महिलाओं की आजाधी की बात आ रही है जब उनको मान-सम्मान के और एक अधर आईसा क्यों कि एक ही बेश के बच्चे अलग अलग तरे की स्कूलों में जाएंगे एक जमीन पर बैठेगा और एक एसी बेच कर पढ़ेगा एक जो है परसेंट भी ऐसी फैमिली नहीं मिलेगी मुझे लगता मेरा भी सर्वें है यह एक्सिडेंटल केस है और उसमें भारते जनता पार्टी भी शामिल है भारते जनता पार्टी के भी कई ऐसे देता है बिगण दिन की फीर दो तीन शादियां है तो यह कोई इसु नहीं है